Hello students, this is Krishna Vashisht. आप मुझे सुन रहे हैं आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Tets guru. और जैसे कि आप पढ़ पा रहे हैं, आज हम करने वाले हैं Demonstrative pronoun, हिंदी में कहते हैं संकेतवाचक सर्वनाम, ठीक है। और पार्ट ऑफ स्पीच में अभी तक सो फार हमने डिस्कस किया है noun, और pronoun के बारे में मैं कुछ टाइप्स ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, जैसे कि इंडेफिनिट pronoun, पर्सनल pronoun, तो वो आप वीडियोस देख लेना, चैनल पर हैं अवेलेबल। और जैसे कि ये भी एक टाइप है pronoun का, Demonstrative pronoun क्या होता है, कहाँ पे यूज़ होता है, ये सारा कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कराऊंगा इस वीडियो में। Before starting I would like to say कि प्लीज़ सब्सक्राइब करो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और अपने यारों दोस्तों में इस वीडियो को जो है शेयर करो। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। आज सारा कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊं, कराऊंगा इस वीडियो सेशन में। देखो, सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई pronoun, जो ये pronoun का टाइप है यानी कि Demonstrative pronoun, ये होता क्या है। The pronoun are used in place of noun. ये तो हमें पता ही है कि जो pronoun है वो noun के स्थान पर यूज होता है, ठीक है, यहाँ तक तो आपको क्लियर है। टू विच दे पॉइंट, अब इसका क्या मतलब है? देखो यारो, बात सिंपल है कि अगर हमें कोई चीज़ हमारे पास में रखी हुई है या हमारे दूर रखी हुई है हमसे, और हमें वो चीज़ पॉइंट आउट करनी है, हमें वो चीज़ क्या करनी है, पॉइंट आउट करनी है। जैसे for example that is pen, that is pen और this is pen. मैं आज आपको डिफरेंस भी बताऊंगा क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे जब हम इंग्लिश बोलते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, तो काफ़ी वो कंफ्यूज रहते हैं कि दैट बोले दिस बोले। तो ये भी एक छोटी सी एक्सरसाइज इस वीडियो सेशन में होने वाली है आपकी। That is pen. अब दैट को हम यूज करते हैं जब कोई चीज़ दूर रखी हुई है, और दिस को यूज करते हैं जब कोई चीज़ पास में रखी हुई है। तो फॉर एग्जाम्पल that बोल रहे हैं, दिस बोल रहे हैं, दीज होता है एक, दोज होता है, that, this, these, those. Basically मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये Demonstrative pronoun है, संकेतवाचक pronoun है। हम किसी चीज को संकेत कर रहे हैं, किसी चीज को सूचित किया जा रहा है, इंगित किया जा रहा है, you know whatever you say. कोई चीज टेबल पर रखी हुई है, सपोज करो आपका मोबाइल रखा हुआ है, तो वो टेबल आपके पास में है, तो आप बोलोगे दिस इज माई मोबाइल. और अगर मोबाइल आपसे दूर रखा हुआ है तो आप बोलोगे दैट इज माई मोबाइल. तो कोई चीज़ अगर दूर रखी हुई है तो that use करते हैं, कोई चीज़ अगर पास रखी हुई है तो दिस दिस यूज करते हैं। तो बेसिकली निकटता का संबंध ये भी बताता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है that, this, these, those. Basically जो दीज और दोज हैं बच्चों, ये दैट और दिस के प्लूरल है, आप कह सकते हो कि प्लूरल है।
देखो हिंदी में भी लिखा हुआ है, सॉरी यहाँ पर इसको थोड़ा सा मैं क्लियर कर देता हूँ। हिंदी में भी लिखा हुआ है, जिस pronoun का प्रयोग वस्तु की निकटता या दूरी दिखलाने के लिए किया जाता है उसे Demonstrative pronoun कहा जाता है। सिंपल सी बात है, हिंदी में भी लिख दिया मैंने यहाँ पर। फिर से मैं बता रहा हूँ कि कोई भी pronoun है, कोई भी वस्तु, कोई भी पर्सन आपसे दूर है या पास है, निकट है या दूर है, तो उसका you know एक संकेत दिखाने के लिए हम इन चीजों का प्रयोग कर रहे हैं। Pronoun that, this, these, those. बात आ गई समझ में? एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं, जैसे अभी मैं you know बता ही रहा था, these are books. अब कोई चीज अगर पास में रखी हुई है, these are books, ये मेरी बुक्स हैं। Those are books, those are books, वो मेरी book, those are books, sorry मैंने गलत आपको हिंदी में ट्रांसलेट कर दिया। These are books, ये किताबें हैं। Those are books, वो किताबें हैं। तो ये मतलब मेरे पास में रखी हुई हैं, वो किताबें हैं मतलब दूर रखी हुई हैं। आप समझ में आ रहा है आपको? That is a book, वह एक किताब है, यानी कि दूर रखी हुई है वो किताब। This is a book, यह एक किताब है। तो बेसिकली कोई चीज दूर है या निकट है, उसी चीज का ये हमें संकेत बताता है। ठीक है, तो बड़ा सिंपल सा pronoun है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। हाँ, यहाँ पर एक छोटी सी चीज मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैं आपको बता दूं कि देखो यहाँ पर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। एक होता है बच्चों Demonstrative एडजेक्टिव, ठीक है, क्या होता है Demonstrative एडजेक्टिव, और हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं Demonstrative pronoun. तो कई बार क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव और Demonstrative pronoun में क्या अंतर है, तो मैं आपको अंतर बता देता हूं। देखो, यदि that, this, these, those के ठीक बाद अगर कोई noun यूज होता है, अगर कोई noun यूज होता है, अगर आपको noun नहीं पता है तो वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप देख लो उस वीडियो को, पूरे टाइप्स मैंने आपको समझाए हुए हैं। अगर मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, that, this, these, those के ठीक बाद अगर कोई noun आता है तो हम उसे कहते हैं, हम कहते हैं उसे Demonstrative एडजेक्टिव। हम क्या कहते हैं? Demonstrative adjective. और अगर noun नहीं आता है तो फिर वो Demonstrative pronoun कहा जाएगा। ठीक है, आपको कोई सर समझ में नहीं है, एग्जाम्पल बताओ। तो देखो बच्चों, एग्जाम्पल साइड नीचे ही लिखा हुआ है, थोड़ा ध्यान से देखना। देखो, that toy is yours, that toy is yours, वह खिलौना तुम्हारा है। तो दैट के ठीक बाद क्या आ गया बच्चों? देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, दैट के ठीक बाद टॉय आ गया। अब टॉय क्या है? टॉय एक noun है। अब अगर ये एक noun है तो दैट यहाँ पर Demonstrative pronoun नहीं कहा जा सकता, इसको हम कहते हैं Demonstrative एडजेक्टिव।
ठीक है? अगर दैट दिस के बाद सीधा आपका noun आता है तो हम उसे Demonstrative pronoun नहीं कहते हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव कहते हैं कहते हैं। ठीक है? जैसे एक एग्जांपल हो रहा है दिस बुक इज़, अब यहाँ पर देखो मैंने दो सेंटेंस लिखे हुए हैं। अब यहाँ पर मैंने there are two sentence which you can see, this book is new. First क्या है, this book is new, and second है दिस इज न्यू बुक. अब देखो डिफरेंस है, दिस बुक इज न्यू, यह किताब नहीं है, यह नई किताब है। तो there is a difference in the sentence. Okay, अब दिस के बाद बुक आ रहा है, बुक क्या है, noun है, बुक क्या है, noun है, तो दिस को हम क्या बोलेंगे, Demonstrative एडजेक्टिव। और सेकंड सेंटेंस में आप देख सकते हैं दिस के बाद noun नहीं है, दिस के बाद हेल्पिंग वर्ब है सिंपल, तो इस दिस को हम बोलेंगे Demonstrative pronoun. क्या बोलेंगे, Demonstrative pronoun. तो बच्चों ये डिफरेंस है जो कि मैंने आपको बताया कि एक छोटा सा डिफरेंस, एक मैंने आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कराया कि भाई Demonstrative pronoun और डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव में क्या डिफरेंस है। आई होप कि आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई हैं, और अगर समझ में आ गई तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, Tets guru चैनल है, और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, कमेंट करें अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई है, डेफिनेटली मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो लेसन को देखने के लिए, धन्यवाद। इसके बाद हम एक वीडियो सेशन और करने वाले हैं pronoun के ऊपर, वो है आपका रिलेटिव pronoun, कि भाई रिलेटिव pronoun क्या होता है। ठीक है, तो वेट करिएगा उस वीडियो का, तुरंत वो वीडियो जो है अपलोड होने वाला है चैनल पर। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो सेशन को देखने के लिए, धन्यवाद।